Hello students, welcome to Mera Apna School. अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हैं आप लोग? सब खैरियत से होंगे। तो आज हम शुरू करने वाले हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के टॉपिक पर बात करेंगे हम। और <laughs> लाइट चूंकि एक टाइप ऑफ वेव ही है तो मैंने साथ में ब्रैकेट के अंदर वेव भी लिखवा दिया, ठीक है। अच्छा, वेव एंड साउंड का जो चैप्टर हम शुरू कर चुके थे उसी के अंदर का ये टॉपिक है और इंतहाई अहम टॉपिक है। इसके अंदर आप लोगों को एक वाहिद फिनोमिना समझाया जाएगा कि रिफ्लेक्शन का कॉन्सेप्ट कैसा क्या होता है और ये रिफ्लेक्शन लाइट के अंदर कैसे बिहेव करती है या साउंड के अंदर कैसे बिहेव कर रही होती है। चलिए, एज we know, जैसे कि आप लोग जानते हैं कि आ, मैं लिखवा देता हूं, जैसे कि आ, पहले थोड़ा सा हम समझ लेते हैं, then फिर दोबारा हम उसको लिख भी लेंगे इंशाल्लाह, जल्दी किसी चीज़ की नहीं है, पहले समझना ज़रूरी है। हम समझ लेते हैं कि हम यहाँ एक कंसिडर कर रहा हूँ, ये मेरे पास एक सिंपली मिरर है, ठीक है। ये हमारे पास सिंपली एक मिरर है, ठीक है। यहाँ मैं लिख रहा हूँ मिरर, और ये मिरर जो है, इस मिरर की ख़ास बात यह है कि ये शाइनिंग मिरर है, यानी एकदम स्मूथ और शाइनिंग मिरर है आपके पास। ये इसका जो सरफेस है वो एकदम रेगुलर सरफेस है और स्मूथ सरफेस है, और यही आ, इस बात को डिफाइन करता है कि ये शाइनिंग मिरर है, ठीक है। अब होगा ये अब होगा ये कि हम करेंगे ये कि इस पर अगर light from the source of light, जैसे हम मानकर चलते हैं कि यहां आपके पास एक सोर्स है जिससे लाइट प्रोड्यूस हो रही है और ये लाइट ऐसे आगे की तरफ आ रही है, ठीक है, और लाइट क्योंकि वेव की फॉर्म में ट्रैवल करती है, तो अब ये जब लाइट ट्रैवल ऐसे आते हुए, ठीक है, हम इस लाइट को ले लेते हैं, ये लाइट ऐसे प्रोपेगेट करते हुए सीधा मिरर पर अगर हिट करती है, तो <coughs> मिरर पर हिट करने के बाद ये लाइट क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी। क्या हो जाएगी बेटा? रिफ्लेक्ट हो जाएगी, सही। तो यहाँ इसी बात को समझना समझाना चाह रहा हूँ बेटा मैं आप लोगों को कि किसी भी मिरर में जो लाइट के स्ट्राइक करने का अमल है वो हमेशा इस तरह से होता है कि जो इंसिडेंट रे है वो लाइट जो कि हिट करती है बिफोर स्ट्राइकिंग, उस लाइट को आप कह सकते हो कि ये लाइट जो है वो incident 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 ray कहलाएगी, ठीक है। इंसिडेंट रे ऑफ लाइट, ये पूरा लिखने की जगह नहीं है, मैं सिंपली लिख रहा हूँ इंसिडेंट रे है। और आ, जब ये स्ट्राइक करेगी, स्ट्राइक करने के बाद ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी और रिफ्लेक्ट होने के बाद हम इसको नाम दे देंगे, अब ये बन चुकी है रिफ्लेक्टेड रे, अब ये बन चुकी है रिफ्लेक्टेड रे।
जिस पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर इसने मिरर पर स्ट्राइक किया, वो पॉइंट से अगर मैं एक बिल्कुल परपेंडिकुलर या नॉर्मल रे ड्रॉ करूं तो वो आप लोगों को ऐसे कुछ करके दिखेगी। थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, पर यह याद रखिएगा ये लाइन एकदम स्ट्रेट रहेगी, ठीक है। इसको हम करेक्ट कर लेते हैं, ये आपके पास इस तरह से स्ट्रेट एक लाइन है, ठीक है। अच्छा, इस लाइन को हम कहते हैं नॉर्मल रे, इस लाइन को कहा जाता है नॉर्मल रे, ठीक है। ये रे जो है वो कहलाती है normal, normal ray, normal ray, ठीक है। तो अच्छा, अब हो, ये, अ, करने का मकसद ये है कि इंसिडेंट रे जब स्ट्राइक करेगी मिरर पर तो जो एंगल फॉर्म करेगी वो एंगल कहलाता है, वो एंगल कहलाता है एंगल आई, ठीक है। और ये जो एंगल आई है ये होता क्या है, एंगल आई का मतलब होता है इंसिडेंट एंगल या angle of, angle of incidence, angle of incidence, angle of incidence. इसी तरीके से after striking when it reflects to, uh, reflects to back, यानी जैसे रिफ्लेक्ट होगी तो बाउंस बैक होगी, रिफ्लेक्ट होगी कुछ ना कुछ खास एंगल पर रिफ्लेक्ट होगी, उस एंगल को हम कहेंगे एंगल ऑफ एंगल आर, ठीक है। उसे आप एंगल आर का नाम दोगे, ठीक है। मैं इसको एक सर्कल से बना देता हूं ताकि आप लोगों को वाज़े क्लियर हो। ये फोकस रहे, हम इन्हीं दो एंगल्स की बात कर रहे हैं। एंगल आर का मतलब रे स्ट्राइक जब हुई, लाइट रे जब स्ट्राइक हुई, स्ट्राइक होने के बाद रिफ्लेक्ट हो गई, तो रिफ्लेक्ट होके, अ, फ्रॉम the normal रे जो एंगल बना रही है वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कहलाएगा, जिसे आप एंगल करके स्मॉल are से रिप्रेजेंट करेंगे और इसे हम नाम देते हैं angle of reflection, angle of reflection, ठीक है। अच्छा, एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन और angle of incidence, both angle are equal, both angle are, both angles या both angles are must be equal, ठीक है, लाजमी इक्वल होंगे। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जिस सरफेस पे, जिस सरफेस पे from the source of light ray strike कर रही है वो सरफेस मिरर का शाइनिंग है, रेगुलर सरफेस है, उसमें किसी किस्म की इरेगुलरिटी नहीं है, एकदम स्मूथ है। स्मूथ होने की वजह से उससे एंगल ऑफ इंसिडेंस जो बनाएगा वो फ्रॉम the normal रे उतना ही एंगल पर वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, uh, when you make, uh, when, when you draw the angle from the normal ray. तो आप ये देखोगे कि एंगल ऑफ इंसिडेंस हमेशा इक्वल रहेगा एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के, क्योंकि मिरर शाइनिंग है, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। अच्छा, यही फिनोमेना, यही फिनोमेना साउंड वेव के अंदर भी देखा गया है। साउंड वेव्स या आप कह सकते हो कि other waves of longitudinal and transverse waves के अंदर भी यही फिनोमेना ऑब्जर्व किया गया है कि जब वो किसी, ऑब्स्टिकल से टकराता है, टकराता है तो टकराने के बाद जब वो साउंड वेव किसी ऑब्स्टिकल से टकराएगा तो टकराने के बाद वो भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा और उस फिनोमेना को हम नाम देते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव। और इसी तरह अगर लाइट स्ट्राइक करेगी तो वो कहलाएगा reflection of light. Light strike करेगी तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, और अगर साउंड स्ट्राइक करेगा तो रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड। ठीक है, रिफ्लेक्शन मींस जो चीज जिस भी टाइप की वेव अगर हिट करेगी वो हमेशा रिफ्लेक्ट होगी, और अगर साउंड वेव रिफ्लेक्ट हुई तो लाइट, अ, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट हो, साउंड हो जाएगा, और अगर लाइट रे रिफ्लेक्ट हुई तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बन जाएगी। चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम लिख लेते हैं ताकि आप लोगों को समझ तो आ गया होगा इस बात को हम डिफाइन कैसे करेंगे, इसे एक्सप्लेन कैसे करेंगे। आ, ये सवाल अगर बनकर आता है तो आपने इसे अटेम्प्ट कैसे करना है। ये डायग्राम मत भूलिएगा, इस डायग्राम का भी स्क्रीनशॉट लेके रखें, इसको भी अपने पास रजिस्टर में कॉपी करके रखें अपने हाथ से। बार बार मैं इसलिए फोर्स कर रहा होता हूं कि जब तक आप लोग खुद नहीं करेंगे तब तक ये चीजें आप लोगों को सही मायनों में समझ में नहीं आएंगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे मैंने स्टार्ट किया बिल्कुल उसी अंदाज में मैं लिखवा रहा हूं। As we know, as we know that, <coughs> as we know that, as we know that when light strikes, when light strikes a shining mirror, when, when light, when light strikes a shining, a shining, ठीक है, ये अहम पॉइंट है, मिरर शाइनिंग होना जरूरी है क्योंकि आप एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन को इक्वल लेना चाहते हो तो उसके लिए mirror must be a shining. ठीक है, अच्छा, a light strikes from, uh, to a, light strikes a shining mirror, तो होगा क्या, या शाइनिंग सरफेस आप किसे कह दो, शाइनिंग मिरर कह दो, या शाइनिंग सरफेस का भी नाम दिया जा सकता है। ठीक है, shining surface, it, it reflects, it reflects from the surface, it reflects from the surface, ये भी आप मेंशन कर लें। होता क्या है, स्ट्राइक करती है तो स्ट्राइक होके, अ, सरफेस से लाइट रे रिफ्लेक्ट हो जाती है। It reflects, it reflects from the surface, ठीक है, it reflects from the surface. ठीक है, उम्मीद है बेटा क्लियर हो रहा होगा आप लोगों को। अब हमने यहां पर कुछ अहम बातें लिखनी है कि इंसिडेंट वेव जो एंगल बना रही होती है, that angle is called angle of incidence. ठीक है, आ, ये भी नोट डाउन कर लें अपने पास कि incident, incidence wave, incident wave, incidence waves makes the angle of incidence, incidence, incidence wave makes the angle that is angle I makes the angle of incident and, and ठीक है, and reflected, what do you think, अगला सेंटेंस क्या होना चाहिए, and reflected angle, and reflected angle, and reflected angle makes the angle of reflection, and reflected, and reflected, and reflected या and after reflection, and after, and after reflection, and after reflection, and after reflection it makes, it makes angle of reflection, ठीक है, angle of reflection, that is angle R, that is angle R, ठीक है, ये क्या होगा, एंगल आर हो जाएगा। ये तो हमने लाइट को लेकर जो बात की थी ये वो है। अच्छा, अब थोड़ा सा हम इसको, अ, साउंड वेव के एतबार से भी समझ लेते हैं। इन द सेम वे यही कहानी होगी, when waves of sound travel करेगी, अ, साउंड की वेव हो या कोई another type of longitudinal transverse wave हो, तो उसमें भी यही सिचुएशन पेश आएगी। चलिए इन द सेम वे हम इसको भी राइट डाउन कर लेते हैं। इन द सेम वे, इसे मैं थोड़ा सा रेड मार्कर से लिखवा रहा हूँ ताकि आप लोगों को ये बात जहन में रहे। पहले हमने लाइट वेव की एग्जाम्पल लेकर समझा, अब हम साउंड वेव के अंदर इसको जोड़ रहे हैं। In the same way, in the same way, uh, in the same way when waves of sound, when waves, when waves of sound और, और अदर लॉन्गिट्यूडनल और other longitudinal and transverse and, and transverse wave reflect and other, uh, uh, and transverse wave reflect, ठीक है, रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट हो जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी from a surface, from a surface, from a surface. This, uh, what do you think, this, this process, ये जो हमने प्रोसेस समझा, ये प्रोसेस कहलाता है this process, this process या this phenomenon, this phenomena, this phenomena Called, this phenomena is called reflection, reflection, reflection of sound, reflection of sound wave, ठीक है, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड वेव, ठीक है। चलिए अब हमने यहां तक अपने, अ, इस टॉपिक को कंप्लीट कर लिया है। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लें फौरन से। ओके डन। चलिए अब हम अपने इस टॉपिक को यहीं पर इख्तिताम करते हैं। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट टॉपिक का आगाज़ करेंगे अपने, अ, नेक्स्ट वीडियो सेशन के अंदर, और इंशाल्लाह कोशिश रहेगी कि हम उन टॉपिक्स को लाज़मन तौर पे करें, बल्कि पूरा कंप्लीट कोर्स ही करवाया जाएगा, हर, हर एक टॉपिक पर बात होगी इंशाल्लाह। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।